हेलो फ्रेंड्स आपको हमारे यूटूब चैनल गोविन सुपला मैथ पे आपका स्वागत है और आप लोग आज में टाइम एंड वर्क का पार्ट टू पढ़ाने चल ला हूं टाइम एंड वर्क का पार्ट टू चल रहा हूं ध्यान दीजे वेटा जैसे पहला हम एक मॉडल ले रहे हैं पार्ट टू में एक मॉडल ले रहे हैं यह मवन देखती किसी काय को कितनेजिनमे करते हैं? D1 दिनमे यह मवन देखती है तो किसी काय को करेंगे दिन में तो यह रेजल्ट कितना होगा यह मौन दिन में समाप्त होता है यह मौन बेखती है तो कार दिन में समाप्त होता है अर्था दिन का रेजल्ट दिन जो होगा वो होगा M1D1 और M2 बेखती है तो कार दिन में समाप्त होता है इसका जो रेजल्ट होगा M2D2 कार वही है दोनों तो क्या होगा M1D1 बराबर M2D2 यह फार्मूला बिटा याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टन फार्मूला है और यहां से बहुत सारे कोईस्चन पोचे जाते हैं सेम वर्क है ओके यह मोर्न बेखती होंगी तो माना कार D1 दिन चलता है M2 बेखती है तो कार कितनी चलता है डी तु दिन तो यह मोर्न पार्म यह मोर्न डीवन का कुर्ण पर्मूल बइसेंध को और जब से रख है तो क्या होगा एक कुषिचन लिख रहा हूं जो बहुत इंपोर्ट एक कुषिचन लिख रहा हूं जो बहुत इंपोर्टेन एक कुषिचन नमबर एक है पुश्चन नम्बर एक है बीस ब्यक्ति किसी कारी को 30 दिन में करते हैं 30 दिन में करते हैं बीस ब्यक्ति किसी कारी को 30 दिन में करते हैं तो उसी कारी को 15 व्यक्ति उसी कारी को 15 व्यक्ति कितने दिनों में करेंगे कितने दिनों में करेंगे पूश्चन है ध्यान दिजे बड़ा पहले इस्टप में कितने बेख्ती हैं 20 यह 20 बेख्ती है तो कार कितने तिनमें हो रहा है कार्य हो रहा है 30 दिन में तो M1 is equal to 20 D1 is equal to आपका हुआ 30 उसी कार्य को 15 M2 की वह रूप कितना रखेंगे 15 उसी कार्य को 15 कितने दिन में कार्य समाप्त करेंगे माना वो कार्य समाप्त होता है D2 दिन में कितने दिन में D2 दिन में तो क्या है आप लोगे ने फार्मूला क्या पढ़ा M1 D1 बराबर M2 D2 दिख रहा है समझना रहा है तो यहां M1 की वैलू यो दी गई है M1 की वैलू दी गई है 20 D1 की वैलू दी गई है माली 15 कितने दिनमे काज हो만 का고 मालेज 1 कि 15 से कट जाएगा दो वर जाएगाでは 23 22ën वा खेले कितने दिनमें है 40 वाकारी चाले एक करता है 20% किसी कारी को कितने दिन में करते हैं 30 देज में सेम वर्क है उसी कारी को 15 बेकती 15% कितने दिन में how many days finish this work 15 दिन में 15 कितने दिनों में कारी को समाप करेंगे कि अर्मुला यार रखेगा यह मौन डीवन बरावर एंडू डीटू क्लियर चलिए एक एक जांपल हम और ले लेते हैं आप लोगों को समझाने के लिए किसी बेस पर है सेम जैसे अंक बदल दे रहे हैं आपके अभ्यास के लिए है 45 बेखती इतने बेखत 45 किसी कारी को 75 दिन में करते हैं 45 किसी कारी को कितने दिन में करते हैं 75 दिन में यह मौन का मतलब मायन से अर्ष लगाया जाता है यह पैंतालिस व्यक्ति हैं तो किसी कारी को करते हैं कितने दिनों में करते हैं कितने दिनों में करेंगे कि माना वो कारी को समाप्त करें कितने दिनों कारी को समाप्त करें कि हार मुले पर रख दिया यह मौन की वैलू कितनी है पैंतालिस डीवन का मान है पचाहत्तर एंटू का मान कितना है साट साट कितने दिन में हुआ साट दिन में तो देखें वेटा आप इसको अब सॉल करेंगे डीटू परावर पैंतालिस गुड़े पचाहत्तर वटे साट ओके पंदरा से काट दिए इतनी बार जाएगा तिन बार जाएगा पंदरा तिया पैंतालिस पंदरा चो के साट अब कटेगा ये नहीं कटेगा अब जब नहीं कटेगा पंदरा तिया पैंतालिस पंदरा चो के साट अब ये तीन बार जा गया है वेटा तीन पचे पंदरा तीन सते एकीस और बाईस चार से भाग दे देंगे कितना आ जाएगा दिख रहा है चार पंचे 20 चार पंचे 20 चार चख 24 इंग बच गया 56 सही एक बटे 4 दे तो दीटू का वेलू कितना आया 56 सही एक बटे 4 दे ना समझना आये तो ऐसे रेजलू कैसे लिखा जाता है 4 से डिवाइड करेंगे 5 ताइमस जाएगा यह हुआ 2,5,4,5,4,6,24,1 रिमेंडर बची गया तो इसको लिखेंगे 56 इस टुवन वाइब और डे में कारे समाफ्त होगा इसी कुईशन को यह दिए पूछा जाए बेटा कि कारे कौन से दिवस में समाफ्त होगा कितने दिन लगेंगे कारे समाफ्त होने कौन सा दिन यह नमा दिन तो वो कारे कौन सा दिन होगा वो कारे 56 अलग आगे बढ़ जाता है कारे 56 से ज्यादा दिन तो कारे 97 दिन 57 दिन यह कारे समाफ्त हो जाएगा राइट चलिए किलियर होगे है कुईशन आगे कि आगे कि देखिए विटा अगला मॉडल है कि सिगन टाइप पॉईशन फिर्माल लिया रहा है और बेटा इस्टेंडर क्लास चलती है यह भी तो हम बेसिक आप लोगों भी डेमो दे रहे हैं रेगुलर क्लास करनी हो तो आप परियाग राज में अल्लाप्र में मेरी जो आठ महीना चलती हैं दो-दो घंडे क्लास चलती हैं जो बेसिक लेवल से अपर लेवल ते की क्लास लेना हो एससी सीजियल है बैंकिंग है रेलोय है या कमजोर बच्चों की हमारे यहां अलग सेप्रेड वेल चलता है उनको बेसिक लेवल से जोड़ना घटाना गुड़ा भाग करना भी सिखाया जाता है बसरते आपके अंदर सीखने की प्रभिति होनी चाहिए यह चली अगला मडल सिखन्ड मडल टाइट टू जैसे बेटा यह मवन ब्यक्ति लिख दे राहूं स्कोच्चन में यह मवन ब्यक्ति कि किसी कारी को यह मवन ब्यक्ति ऐसे नह समझ में आएगा आप लोग को दुबारा बिक्षिवा यह मवन ब्यक्ति दी वन दिन में डब्लू वन कारी करते हैं मतलब पिछले मौडल में क्या था दोनों को में कारी की मात्रा या कारी जो था दोनों में बराबर था समान कारी करना था लेकिन यहां कार ज्यादा कम ज्यादा है कार दोनों का बराबर नहीं किसी का कम है किसी कारी ज्यादा है कि क्यों कि यमुट्यक्ति दिनों में को डब्लू कारी करते हैं तो फार्मुला क्या बनेगा बैटा कि थोड़ा सा करसर राइटिंग हो जाती है यह मौन ब्यक्ति है डीवन दिन में कितना कारी वहां पर कारी दोनों बराबर था तो दो लेकिन यहां कारी है वही कारी नहीं अलग अलग कारी है यहां पर यहां पर M2 D2 अपान W2 यह फार्मुला उपर नोटल लीजिएगा आप लूग यह मवंड डीवन अपान W1 बराबर M2 D2 अपान W2 और इसमें जो हम YouTube पे जो वर्क कर रहे हैं मैं के लिए वर्क करने के मेरे पास टाइम में ही था लेकिन इसमें जो है गोलू है दीविका है इन लोगों का बहुत बड़ा रोल है ओके दीवका तो पूरा यह बोर्डोर तक रख देती है बहुत हेल्प करती है तो आप लोग इस स्पेशल दीवका को थाइंक्स बोलिए गोलू को थाइंक्स बोलिए और यह लोग अपने भविस को उजल करें क्योंकि आपके भविस को उजल बनाने में इन लोगों के बहुत बड़ा रोल है ओके चलिए इसी पर बिड़ा मैं पूझे की बिड़ा समझ लेजिए यह कि यहां टू व्यक्त डीटू दिनों में कितना कार करेंगे डवलू ओके किलिया तो यह मौट डीवन अपन डवलूवन एम टू डीटू अपन डवलूटू देखें उसमें सेम कार था तो वहां पर आप लिखने के कोई जरूत नहीं लेकिन यहां पर कार क्या है अलग चालिस ब्यक्ति 20 दिनों में 40 ब्यक्ति 40 ब्यक्ति 20 दिनों में एक तिहाई कार करते हैं तो करेंगे कितने दिनों में करेंगे कितने दिनों में कितने दिनों में करेंगे ओके इसकायत रहता हावाज को लेकर यह सिकायत कल आपकी जरूर दूर हो जाएगी तो टाइम नहीं मिल पाया कि मैं उसको ब्लू तूथ ले लू लेकिन कल से आवाज थोड़ी और किलियो होगी कि एकदम असफश सुनाई देगा वैसे मेरे यवाज की सोच कुमारस जैसे मिलती है यह मैं गाना गाने लगो तो मुर्दे वे उटके भाग जाते हैं ओके चलिए बेटा यह मवन ब्यक्त यह मौन के अस्थान पर क्या रहेगा पहला सेंटर देखे चालिस ब्यक्ती हैं कितने ब्यक्ती हैं चालिस कितने दिन में कारी करते हैं डीवन कितना कारी करते हैं वेटा बीज तीन यह मौन ब्यक्त का मतलब चालिस है मौन की वेलू कितने हैं चालिस ब्यक्ती हैं कारी कितने दिन में होता है बीज दिन में और कितना कारी होता है तो 20 दिन में होता है, एक बटे 3 कारे, ओके, 40 बेट, 20 दिन में कारी करते हैं, एक बटे 3, आगे, EM2 का मान कितना होगा, यहां सध्यान से देखिए, EM2 के बहलू कितनी है, 45 बेट, सेज कारी को कितने दिनों में करेंगे कि क्या जाना चाह रहा है D2 क्यों सेज कारी को कितने दिनों में करेंगे अच्छा बिटा ये बताइए एक बटे तीन कारी हो गया है तो सेज कारी कितना होगा एक बटे तीन कारी हो गया है तो दो बटे तीन कार सेज बचा है इन दोनों को जोड़ देंगे तो आज आएगा एक बचा हुआ कारी का तरीका कैसे निकालेंगे एक और तीन का अंतर कितना होगा एक और तीन का अंतर हुआ दो हर जो है वही लिख देंगे दो बटे तीन 3 मैं से 2, 2 वटे 3, से इसका है कितना होगा 2 वटे, ओके किलियर, तो देखिए हम यहां पर थोड़ा समझा रहा हूँ, M1D1 upon W1, M1D1 upon W1 is equal to M2D2 upon W2, M1D1 upon W1 is equal to M2D2 upon W2, right, M1 की वईलू कितनी है, M1 की वईलू 40, D1 की वईलू कितनी है, 20, कितना कारी है, एक वटे, ओके, देखिए आगे, यहां पर कितने देखती आगे, 45, कितने दिरों में कारी समाप्त होगा, कितना कारी बचा रहे गया था, 2 वटे, 3, तो 3 से 3, कट गया, right, थोड़ा यहां solve कर रहा हूं, D2 परावर क्या लिखेंगे वेटा, 2 का 3 गुड़ा हो जाएगा, 2 का 3 गुड़ा हो जाएगा, तो 40 गुड़े 20, गुड़े 2, बटे 49, 40, okay, 5 से काट दीजे, 5 9 जा, 45, और 5 8 जा, 40, इसका हम गुड़ा कर दें, 8 का, 20 का, और 2 का, तो इसका कितना हो जाएगा, 8, 2, 16, 2, 32, और 1, 0 बढ़ा देंगे, कटेगा है नहीं, भाग दे देंगे, अब दीखे बिटा, ना समझ माएं, तो ऐसे 320 को अग्दब बेसिक तरीके से घवड़ाइए मत, और आप लोग जितने लोग टेटोट की तयारी करते हो, बिटा, वो लोग तो बिलकुल मत घवड़ाएं, और जो ससी, सीजल, बैंक रेलोए देते हैं, वो भी मत घवड़ाएं, अभी मेरे क्लास से एकदम बेसिक लेवल से स्टार्ट होंगी, 9 से भाग दे दिए वेटा, कितने बार जाएगा, तीन बार, 9 तरिक, 27, 27, 25, 32, 9 पचे, 45, कितना बचा से इस, 5, तो इसको कितना दिन डारेक्ट लिख देंगे वेटा, इसको लिखेंगे, 35 सही, 5 बटे, 9 दिन, देख रहा है, कितने दिन, कितने दिन, कितने आई, 35 सही, 5 बटे, 9 दिन, ओके किलिए, एक बार और देख लेजे, 40 बचती है, यह मौन बरावर 40, कितने दिनों में, 20 दिनों में, डीर 1 का माल, कितना कार, 1 बटे 3, 45 बचती होते, 45 होगा, सेस कार, 1 बटे 3 वेटा, 3 वेटा, 3 वेटा, 2 दो बटा, 3 कार कितने दिनों में समाप्त होगा, यह फाइंट करना है, और मुला क्या है, यह मौन, D1 अपां, W1, M2, D2 अपां, W2, तो यह मौन का अपां कितना है, 40 बटे 20, कितना कार किये थे, 1 बटे 3, सेस कार कितना, 2 बटे 3, M2 के अस्तान में, 45 बटे 2, 3 से कड़ जाएगा, 2 का अगला, जैसे कुश्चन अगला माडल है, थोड़ा सटका एक चेंज है, या इसकी कुश्चन को एक और करोगे, चलिए कुश्चन को कर लेते हैं, मैं कुश्चन को डायरेक्ट समझाने कोसिज कर रहा हूं, समझेगा, नोट मत करिए, वैसे समझेगे, आप से कहा जाए, बेटा, यह M1, आप से कहा जाए, 60 बेट की, कितना? 60 बेट की, 45 दिन में, 45 दिन में, 3 बटे 5 भाग करते हैं, 45 दिन में, 3 बटे 5 भाग, तो 3 बटे 5 भाग कारी करते हैं, मतलब 3 बटे 5, W1 होगा, राइट, 60 बेखती, जो मैं बोल रहा हूँ, उसको समझने कोसिस करिएगा, कोईशन नहीं लिख रहा हूँ, डायरेक्ट, 60 बेखती हूँ, 45 दिनों में, कितने दिनों में, 45 दिनों में, यह परसन है, इतना पार्ट, इतना भाग काम करते हैं, राइट, 60 बेख, 45 दिनों में, 3 वटे, 5 काम करते हैं, 45 बेख, कितने बेख, 45 बेख, कितने दिनों में, कितने दिनों में, शे इसकार को समाप्ट करेंगी, तो इसको हम डबलू डू मान लिए, यहां से इसकार कितना होगा, पांच में से तीन कटा दोगे, दो आ जाएगा, दो बटे, पांच बाद, ओके, तो चलिए, क्या लिखेंगे, M1, D1 अपान, W1, M2, D2 अपान, W2, ओके, M1 का मान, 60 है, D1 कितना है, M1 का मान, 60, और D1 का मान है, 45, ओके, और W1 कितना है, 3 बटे, 5, ओके, M2 का मान कितना है, 45 है, कितने दिनों में, D2 है, कोईस्चन मार्क है, एक ज्याद करना है, बेटा, D2 लिख दे रहाँ, डायरेक्ट, कोईस्चन मार्क है, चिन लगा है, कितना भाग, दो बटे, दो रों का है, बराबर है, कट जाएगा, ओके, 3 से काट दीजिए, 15 हो गया, तो D2 बराबर क्या लिखेंगे, D2 बराबर 60, गुड़े 15, और दो का गुड़ा यहां हो जाएगा, अपान 45, 15 एकम 15, तिया 45, तेन दो नीच छे, तो कार कितने दिनों में समाप्त होगा, कार समाप्त होगा बेटा, 40 दिनों में कार वो समाप्त हो जाएगा, ओके, बहुर तो नहीं हो गया, कितना टाइम हो गया, बोलिए, 11 बिल के पाँच, तो अभी क्लास लेंगे, चलिए बटा, 60 दिनों में, तीन बटे पांधा कम करते हैं, 45 दिक कितने दिनों में, सेज कार करेंगे, तो सेज कार दिया नहीं रहता, बटे पांच बहुरू है, तो बटे पांच बहुआ आपसे कहे, 4 बटे 5 काम होगया, तो 45 से 5 उटा दो गए, बटे 5 कार सेज बजेगा, 8 बटे 11 बहाग कार होगया, तो तीन बटे ग्यारा भाग से इसकार बचे का राइट चलिए इस पर एक मॉडल कोईशन और लेते हैं और उसके बाद जो है हम कल के देड़ में अगला टॉपिक रखेंगे तैसे कि अगला टाइफ है विटा यमवन ब्यक्ति इतने ब्यक्ति यच फार आवर जोड़ दिया हो यमवन ब्यक्ति यचवन घंटे यचवन घंटे पर दिन कारी करते हैं तू यचवन घंटा